तो आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और डिलीशियस ब्रेकफास्ट की रेसिपी लेके आई हुई। बहुत ही ज़्यादा इजी बनता है और बहुत खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी वो है पोहा कटलेट। ये डेफिनेटली आपको आपके टेस्ट बड्स को एक अलग ही मज़ा देगा, तो डेफिनेटली आप ये ट्राई ऑन कर सकते हो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे लगेगा वो है पोहा। पोहा मैंने यहाँ पे दो ढाई कप लिया है। अच्छे से हम इसको दो से तीन पानी में वॉश करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम उसको फाइव मिनट्स के लिए थोड़ा रेस्ट करने के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। सॉफ्ट होने के बाद आपको अच्छे से इसको मैश करने, कर लेना है ताकि अच्छे से एक डो कंसिस्टेंसी में हमको मिल जाए। तो अच्छे से आपको मैश करते रहना है इसको एक से दो मिनट के लिए। आ, साथ ही साथ मैंने यहाँ पे ऑलरेडी तीन से चार मीडियम साइज़ के आलू मैंने बॉईल कर लिए थे, उसके छिलके निकाल के मैंने रख दिया है। तो वो तीन से चार आलू भी हम इसमें ऐड ऑन करेंगे और आलू के साथ भी हम अच्छे से पोहा को मैश करेंगे ताकि आलू और पोहा एक साथ मैश हो। अच्छे से आपको प्रेस करते हुए आलू और पोहा को मिक्स करना है ताकि आलू पोहा के साथ मिक्स हो जाए। यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ काट के रखी है, वो वो मैं आपको बता देती हूँ। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा प्याज एक मीडियम साइज़ का लिया है, शिमला मिर्च मैंने एक मीडियम साइज़ का लिया है, एक छः से सात मैंने हरी मिर्च ली है और धनिया पत्ता मैंने थोड़ा सा लिया है। आप चाहे तो इसमें आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद है आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हो, जैसे कि मटार हुआ, गाजर हुआ, जो भी आपको पसंद है। तो यहाँ पे मैंने मसाले में लिया है एक से डेढ़ चम्मच मैंने ज़ीरा पाउडर लिया है, धनिया पाउडर मैंने एक चम्मच से डेढ़ चम्मच लिया है, हल्दी मैंने हाफ़ टी स्पून लिया है। उसके बाद मैंने ऐड ऑन किया था गरम मसाला, गरम मसाला मैंने एक चम्मच लिया है यहाँ पे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे चाट मसाले का यूज़ कर सकते हो। तो आमचूर पाउडर मैंने यहाँ पे ज़्यादा यूज़ किया है ताकि थोड़ा सा खटास इसमें आए। तो यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून आमचूर पाउडर का यूज़ किया है। उसके बाद हमने इसमें ऐड किया है लाल मिर्च। लाल ऑलरेडी हमने हरी मिर्च ऐड की है तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे डेढ़ टेबल स्पून लाल मिर्च ऐड किया है। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच नमक ऐड किया है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मैश करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि आलू और पोहा के साथ मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। प्रेस करते हुए आपको ये मसाले मिक्स करना है ताकि एक अच्छा सा डो कंसिस्टेंसी में हमको ये मिल जाए। तो यहाँ पे हमारा डो अच्छे से रेडी हो चुका है। अभी हम इसके टिक्कियाँ बनाएंगे। टिक्की आप छोटी बड़ी आपके, आपको जैसा साइज़ अच्छा लगता है उस हिसाब से आप टिक्कियों का साइज़ बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़े से मीडियम साइज़ की टिक्कियाँ बनाई है। ऐसे हम टिक्कियाँ बना के साइड में रख देंगे। स्लरी के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है दो चम्मच मैंने यहाँ पे मैदा लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है और पानी के साथ हम इसको एक स्लरी बना लेंगे।
ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और सभी को बहुत ही पसंद आएगी। डेफिनेटली आप इसको एक ट्राई दे सकते हो। आपके घर में सभी को नन छोटे से बड़े लेके ये रेसिपी सभी को बहुत ही अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे हमारी स्लरी रेडी हो चुकी है। अभी आती है कोटिंग की। तो कोटिंग करने के लिए मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम्स का यूज़ किया है। तो अभी चलो, यहाँ पे हमारी टिक्की ऑलरेडी रेडी हो चुकी है। टिक्की को हम पहले डीप करेंगे स्लरी में। अच्छे से डीप करने के बाद हम टिक्की को ऐड करेंगे, कोट करेंगे ब्रेड क्रम्स के साथ। ब्रेड क्रम्स में हमें डीप करते वक्त थोड़ा सा प्रेस करते हुए और डीप करना है ताकि अच्छे से ब्रेड क्रम्स टिक्की को चिपक जाए। उसके बाद हम इसको ऑलरेडी हम तेल गरम करने रख चुके हैं, तो तेल जैसे ही गरम हो जाएगा उसके बाद हमको ये टिक्कियों को वन बाय वन ऑयल में छोड़ देना है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी टिक्कियाँ बना ली है और हम इसको एक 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 या दो दो करके डीप फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो डीप फ्राई कर सकते हो या फिर आप शैलो फ्राई भी कर सकते हो। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है, टेस्टी बनती है। अगर आपको और भी ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा राइस का आटा भी मिक्स कर सकते हो जब बैटर बनाते हो। तो यहाँ पे हमारे बहुत ही डिलीशियस पोहा कटलेट बन के रेडी हो चुके हैं। I hope ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो। आप इसको केचप, मेयोनीज़ के साथ वगैरह सर्व कर सकते हो या फिर ऐसे भी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है।
I hope ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो। अगर लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूले। ऐसी अलग अलग और छोटी वीडियोज़ के साथ मैं आपसे मिलती रहूँगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी को मैंने ऑलरेडी मेंशन किया था, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हो फॉर मोर अपडेट्स, because मैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हूँ। तो चलो मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, stay healthy, stay happy, bye bye.